नमस्ते गाइस, आशीष यहाँ पर NamasteTech और हमारे पास है iQOO का Z3 और ये जो वीडियो रिकॉर्डिंग अभी आप देख रहे हो ये हमने इसके रियर कैमरा से रिकॉर्ड किया था कि आपको एक आइडिया लगे कि इनडोर में किस तरह का कंडीशन एक्सपेक्ट कर सकते हो। मेरे पास अभी दो ट्यूबलाइट्स ऑन है और सब कुछ ऑलमोस्ट शांत है, तो एक ऑडियो क्वालिटी का भी एक्सपीरियंस पता चल जाएगा। जो चीज़ मैंने नोटिस की है कि इंडोर में थोड़ा सा लाइट कम होता है कंपेयर टू जब मैं इसका फ्रंट कैमरा में स्विच करूंगा। जैसे ही फ्रंट कैमरा में स्विच करूंगा आप नोटिस करोगे कि कितना लाइट बढ़ गया। It's mostly because इसका ब्यूटी मोड वगैरह ऑन है और लाइट टेकिंग कैपेसिटी ऐसा लगता है कि रियर कैमरा की ज़्यादा है ऐसा। और लाइट टेकिंग कैपेसिटी और लाइट टेकिंग कैपेसिटी जो है वो फ्रंट कैमरा की ज़्यादा है। तो रियर कैम तो फ्रंट कैमरा में स्विच करते हैं और ये हम कर रहे हैं इसके फ्रंट कैमरा से रिकॉर्डिंग। तो आप ऑब्वियसली देख सकते हो कि लाइट ज़्यादा कैप्चर हो रहा है और साथ ही साथ फेस पे जो क्लीननेस है वो सब भी ज़्यादा दिख रहा है। तो ब्यूटी मोड इसका 50% ऑन है, इसको आप कंट्रोल कर सकते हो, जो कि वीडियो में आपको फीचर्स में मैं बताने वाला हूँ। साथ ही साथ एट the end तक देखते रहना क्योंकि इसके कैमरा Samples भी मिलेंगे, स्लो मोशन वगैरह सब कुछ मैं आपको बताऊंगा। आइए शुरू करते हैं। तो चलिए अब बात करते हैं इसमें कि आपको किस तरह का ऑप्शंस मिल रहा है। तो आपको नीचे इंटरफेस, ऊपर इंटरफेस, ऑप्शंस, मोड सब कुछ मिलता है। तो आप यहाँ पे एक्सपैंड कर लीजिएगा इसको दबा के और ऊपर आप देख सकते हैं आपको फ्लैश मोड मिल रहा है। फ्लैश मोड बेसिकली तीन तरीके का है, ऑटो, टर्न ऑन और फ्लैश लाइट या fill light. Fill light basically torch की तरह काम करता है, परमानेंट टर्न ऑन भी कर सकते हो, ऑटो हो सकते हो, अपने आप हो सकता है। मेरे एक्सपीरियंस में ऑफ ज़्यादा बेटर काम करता है, बट कुछ ऐसी कंडीशंस हो जाती हैं जिसमें आप इसको ऑटो या टर्न ऑन कर लेना। उसके बाद है S D R mode. So S D R mode toggle on off करना पड़ता है और ये वहाँ काम आता है जहाँ पिक्चर की शार्पनेस को बेटर करना है, जैसे लैंडस्केप या कुछ ऐसे फोटोज ले रहे हो डे लाइट में, तब ये बहुत काम आता है। बट एक जो ड्रॉबैक है कि यहाँ पे एस डी आर मोड जो है ऑटोमेटिक ऑन नहीं होता है। यूजुअली आजकल एस डी आर ऑटो आने लग गया है, लेकिन इसमें नहीं है। तीसरा मोड है ए आई का। तो ए आई बाई डिफ़ॉल्ट ऑफ है और ये बेसिकली करता क्या है कि जब कोई भी फ़ोटोज़ लेता है तो उसको बूस्ट अप करता है, उसका कलर हो, शार्पनेस हो, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को यूज़ करके। मैं ये नहीं कहूँगा कि ये यूज़ ही मत करो, अपना अपना पर्पज़ है, बट आप ट्राई करो और अगर रिजल्ट्स आपको पसंद आते हैं तो why not. Next है मैक्रो मोड। तो मैक्रो मोड मैनुअली आपको इनेबल करना पड़ेगा और आप पास के पिक्चर्स ले सकते हो, क्लोजअप पिक्चर्स ले सकते हो। लेकिन जो एक ड्रॉबैक है इस पूरे मैक्रो मोड में वो ये कि ऑटोमेटिक ऑन नहीं होता है। कई कैमराज में आजकल आने लग गए हैं, ऑटोमेटिक मैक्रो मोड ऑन हो जाता है, यहाँ पे नहीं है, but it works just fine. उसके बाद आपको लाइंस मिलते हैं, फिर काउंटडाउन है। आपको काउंटडाउन में 10 सेकेंड, 5 सेकेंड और 3 सेकेंड, तीन ऑप्शन मिलते हैं। उसके बाद आप काउंटडाउन बंद कर दो, फिर आपको फ्रेम मिलता है। फ्रेम अगेन तीन तरीके का है, four is to three, full, sixteen is to nine, one is to one, चार तरीके का एक्चुअली।
तो सबका अलग अलग पर्पज़ है, बट आप अगर सिर्फ एक नॉर्मल फोटोग्राफी कर रहे हो तो four is to three use करो, इंस्टाग्राम यूज़ करो तो आप one is to one use कर सकते हो। अगर आपको क्रॉपिंग का पूरा आइडिया है तो sixteen is nine is cinematic mode, तो आप उसको भी यूज़ कर सकते हो, डिपेंडिंग आप क्या शूट कर रहे हो, कैसे शूट कर रहे हो। नेक्स्ट, अब जब कैमरा आप पहली बार लॉन्च करोगे तो ये फोटो मोड में आता है, जो इसका रियर कैमरा उसकी बात कर रहा हूँ। और यहाँ आपको नीचे तीन ऑप्शन मिलते हैं। एक तो डबल जूम है, टू एक्स जूम मिलता है, आप फर्दर जूम कर सकते हो टेन एक्स तक, बट अगेन कोई मतलब नहीं है उसका। उसके बाद 0.6 इसको बोला जाता है, but this is basically ultra wide mode कि अगर आप अल्ट्रा वाइड कैमरा से फ़ोटो लेना चाहते हो, ज़्यादा लोग हैं, बहुत सारे लोग एक साथ फ़ोटो खींच रहे हो, या लैंडस्केप इतना सुंदर है कि आप वाइड एंगल यूज़ कर सको। साथ ही साथ आपको फ़िल्टर का ऑप्शन मिलता है, तो फ़िल्टर यहाँ काफ़ी तरीके का है। मैं प्रीव्यू ऑन करता हूँ तो आपको समझ में आएगा। तो ये बेसिकली अलग-अलग कलर चेंज करता है, यहाँ पे अलग-अलग इफेक्ट्स आपको मिलते हैं। साथ ही साथ आपको लाइट इफेक्ट भी मिलता है, जो कि एक अगर सामने आदमी होगा तो ये ज़्यादा बेटर काम करेगा। ये बेसिकली आईफोन से लिया गया है और उसमें अलग-अलग तरह का, और ये पोस्ट प्रोसेसिंग करता है। आप जब लेते हो तब समझ में नहीं आएगा, but this is post processing. Next अब बात करते हैं वीडियो मोड की। तो यहाँ पे आपको ई I S मिलता है। जी हाँ, ई I S भी है और अल्ट्रा ई I S भी है। यहाँ पे एक हैंड का सीन है जिस पे अगर आप टैप करोगे तो आपको स्टैंडर्ड स्टेबलाइजेशन, अल्ट्रा स्टेबल या ऑफ, तीनों मोड मिलते हैं। और जब आप वीडियो लेते हो तो ये थोड़ा सा क्लोजअप ले आता है, थोड़ा जूम टाइप स्टेबलाइजेशन है। और इसमें आपको साथ ही साथ फिल्टर और ब्यूटी मोड दोनों ही मिलता है। तो ऐसा कुछ नहीं है कि सब एक फ़ोटो मोड में ही है। अगर आप फिल्टर पे टैप करोगे तो आप देख सकते हो तीन तरह का मिल रहा है आपको। आर्ट पोर्ट्रेट में एक दो तीन यहाँ पे मिल रहा है, एंड फिल्टर्स भी अवेलेबल है, अलग-अलग तरह के फिल्टर्स आप यूज़ कर सकते हो, इंटेंसिटी कम ज़्यादा भी कर सकते हो। ब्यूटी मोड भी अवेलेबल है, अगर आपको अपना चेहरा चमकाना है या नाक सीधी करनी है या इस तरह का कुछ भी ऑप्शन है, अगर आपको वो सब सेट करना है तो आप इसको यूज़ करो। ये लाइव प्रीव्यू दिखाएगा तो वेल एंड गुड। नेक्स्ट चलते हैं पोर्ट्रेट मोड में। तो पोर्ट्रेट मोड में काफ़ी कुछ है एक्चुअली। अगर आप पोर्ट्रेट मोड लेने का शौक बहुत ज़्यादा अगर आपको, तो काफ़ी अमेजिंग है। आप यहाँ पे स्टाइल सेलेक्ट कर सकते हो अलग-अलग तरह का, अगर कोई कैसे बैठा है, पोज ले लेके अगर फ़ोटो खिंचवाना है तो वो आप कर सकते हो। फिल्टर्स अवेलेबल है जो हम लोगों ने पहले भी देखा था, लाइट इफेक्ट्स अवेलेबल है। इन तीनों चारों को आप कंबाइन करके फ़ोटो ले सकते हो, जो कि फैंटास्टिक रिजल्ट लेके आ सकता है। उसके बाद यहाँ बोके इफेक्ट है। बोके इफेक्ट पे एक चीज़ है कि ये लाइव प्रीव्यू नहीं दिखाता है, जो मैंने इसको नोटिस किया कई बार फ़ोटो खींच के, कि जब आप यहाँ पे मोड्स अलग-अलग स्टाइल सेलेक्ट करते हो तो तुरंत नहीं दिखाता, लेकिन हाँ पोस्ट प्रोसेसिंग है तो फोटो लोगे उसके बाद ही आपको समझ में आएगा। तो ये तो बोके का कंट्रोल हो गया, बाद में भी कंट्रोल कर सकते हो जब भी आप, जैसे इस ये फ़ोटो है इसमें अगर आपको बोके कंट्रोल करना है तो आप चाहो तो पीछे फोकस कर दो, ये ब्लर हो जाएगा, जैसा आपको इच्छा आप यहाँ पे ला के कितना बोके लाना है वो भी कंट्रोल कर सकते हो, प्लस माइनस पॉसिबल है। ऊपर मेन्यू में अगर देखोगे तो एक एस डी आर मोड है जो कि अगेन इमेज को शार्पन कर देगा। डिफ़ॉल्ट ऑन है, ऑन ऑफ जैसा भी हो आप उसको चेंज कर लेना। बात करते हैं नाइट मोड की, तो नाइट मोड आपको अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस में मिलता है जो कि बहुत अच्छी बात है। वन एक्स जूम, जूम वगैरह सब कुछ है और स्टाइल भी अवेलेबल है। अगर आपको नाइट में कुछ स्टाइल्स डालना है, ये एक्चुअली अच्छा लगता है। अगर नाइट में थोड़ा सा करो तो ये, अगर स्पेशली पार्टीज़ या कहीं आप होटल में गए हो, बैकग्राउंड लाइटिंग बहुत अच्छी है, उस केस में ये काफ़ी अमेजिंग रिजल्ट्स लेके आएगा। इंटेंसिटी कम बेसी करके आप उसका एडजस्टमेंट देख लेना, उस हिसाब से फ़ोटो पे ज़रूर इफेक्ट पड़ता है। वीडियो मोड में आपको एक चीज़ बताना भूल गया, वो ये कि इसका जो रेजोल्यूशन है वो 4K तक जाता है। आप अगर रेजोल्यूशन पे टैप करोगे तो 4K जाता है, लेकिन अगर आपने ब्यूटी मोड ऑन कर दिया किसी भी तरीके से तो जो रेजोल्यूशन है वो सिर्फ 1080p तक रह जाएगा। यही इसका एक लिमिटेशन है, ड्रॉबैक नहीं बोलूँगा, लिमिटेशन है। साथ ही साथ आप अगर 4K resolution पे वीडियो शूट कर रहे हो तो जो फ्रेम रेट है वो आप 60 FPS पे कर सकते हो। बेटर वीडियोस शूट होंगे इन वेरी शॉर्ट। साथ ही साथ आपको मूवीज़ वाला सेक्शन भी मिलता है। अगर आपको मूवी वाला एस्पेक्ट का अगर आपको आइडिया है, आप मूवीज़ वगैरह ले जैसा सीन शूट करना चाहते हो तो इसके साथ एक्सपेरिमेंट करो। साथ ही साथ आपको इसमें ब्यूटी फ़िल्टर वगैरह मिलेगा, ब्यूटी इफेक्ट भी मिलेगा। आप सिनेमैटिक मोड में सब कुछ यूज़ करके एक काफ़ी बढ़िया मोड यूज़ कर सकते हो। इनफैक्ट इसको शादी में, पार्टीज़ में यूज़ करना तो आपको क्लियरली समझ में आएगा कि कैसे क्या है। नेक्स्ट मोर में चलते हैं। यहाँ आपको 64 मेगापिक्सल का ऑप्शन मिल रहा है। पैनोरामा सेल्फ सफिशिएंट अपने आप को बताने के लिए। पैनोरामिक फ़ोटो, लाइव फोटो यानी कि 10 एक सेकंड का छोटा सा वीडियो बन जाता है। स्लो मोशन ज़रूर देख लेते हैं। तो स्लो मोशन वीडियोज़ में आपको जो रेजोल्यूशन मिल रहा है वो है 720p और 1080p। आप जब 1080p सेलेक्ट करते हो और जो FPS है वो 120 पे रखते हो तब तो ठीक है, लेकिन जैसे ही आप 240 FPS पे स्विच करोगे, यहाँ पे जो आपका वीडियो रेजोल्यूशन है वो 720p हो जाएगा। इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट टाइम लैप्स है, प्रो मोड अवेलेबल है। तो प्रो मोड में आपको वाइड एंगल लेंस में भी प्रो मोड मिलता है, नॉर्मल में भी मिलता है। ये सब आप सब कुछ चेंज कर सकते हो, रीसेट कर सकते हो। इन्फॉर्मेशन यहाँ अवेलेबल है कि क्या मोड क्या चीज़ के लिए है, उससे आपको एक आइडिया लग जाएगा। साथ ही साथ ऊपर जो है आपको यहाँ पे रॉ का सपोर्ट मिलता है। तो अगर आप एडिट करना चाहते हो एकदम ओरिजिनल वाली you know image जिसमें कोई भी तरह का चेंजेस नहीं हुआ हो और एप्लीकेशंस लाइक अडोब वगैरह यूज़ करते हो आप, काफ़ी आपको इसमें फ़ायदा होगा। उसके बाद डॉक्यूमेंट मोड है, ए आर स्टिकर है, ये सब सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है कि भाई स्टिकर्स वगैरह किसको शौक नहीं है आजकल, डॉक्यूमेंट स्कैनर भी है इनबिल्ट, तो आपको और कुछ ज़रूरत नहीं है यूज़ करने की। अब चलते हैं फ्रंट कैमरा की तरफ। तो जब फ्रंट कैमरा आप लॉन्च करोगे तो ये आपको सीधा पोर्ट्रेट मोड में ले आएगा, H D R on portrait mode में, और जो light amount of light capture करता है, आपने देखा ही था वीडियो जब शुरू में दिखाया था मैंने आपको, काफ़ी लाइट कैप्चर करता है, तो वहाँ कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ आप बोके कंट्रोल कर सकते हो, साथ ही साथ आपको ब्यूटी मोड का ऑप्शन मिल रहा है, सब कुछ एक एक पार्ट यहाँ पे भाई, मतलब अपने आप को दुबला पतला ट्रिम श्रिम एकदम दिखाने का अगर आपको शौक है तो ये बेस्ट मोड है। थोड़ा एक्सपेरिमेंट करना पड़ेगा, मेकअप लगा सकते हो, मेकअप कहीं जाने की ज़रूरत नहीं, ब्यूटी मोड अवेलेबल एकदम फुल ऑन वाला, अलग अलग तरह का पोज है, सबको कंबाइन करो, बिल्कुल स्टाइलिश फोटो आएगी। सामने वाला जब पहली बार मिलोगे तो शायद ना पहचान पाए। खैर तो ये अवेलेबल है। फिर आपको और क्या ऑप्शन मिल रहा है देख लेते हैं। एच डी आर मिल रहा है और तो कुछ नहीं, स्टैंडर्ड है। नाइट मोड आपको फ्रंट में मिलता है और साथ ही साथ आपको ब्यूटी इफेक्ट्स भी मिलते हैं, आप उसको यूज़ कर सकते हो। फ्रंट कैमरा की वीडियो मोड की बात करें तो आपको यहाँ पे ब्यूटी फिल्टर्स सब कुछ मिल रहा है। और एक चीज़ मैं आपको बताता हूँ जो एक्सीडेंटली डिस्कवर किया था, वो ये कि जब आप यहाँ पे रहोगे और आपने फिल्म मोड या मूवीज़ वाला मोड सेलेक्ट किया और आप अगर फ्रंट में स्विच करते हो तो आप इसको सिनेमैटिक व्यू में देख सकते हो। ये ऑप्शन यहाँ भी अवेलेबल है और इसमें आप रेजोल्यूशन चेक कर सकते हो, आपको 1080p तक का वीडियो शूट करने का आपको ऑप्शन मिल रहा है। बाकी और कहीं भी आपको फ्रंट कैमरा को यूज़ करने का कोई भी ऑप्शन नहीं है। वीडियो है, फोटो है, पोर्ट्रेट मोड है, नाइट मोड है। अब फाइनली हम लोग चलते हैं सेटिंग्स की तरफ। तो सेटिंग्स में जाते हैं तो यहाँ आप लोकेशन देख सकते हो, इनेबल कर सकते हो, मिरर सेल्फी इनेबल कर सकते हो, मोशन ऑटो फोकस। तो यहाँ आई ट्रैकिंग होती है, ये बहुत अच्छी चीज़ है कि अगर आप किसी का क्लोजअप फोटो ले रहे हो और नहीं चाहते कि फोकस उसकी तरफ से कहीं जाए तो आप ऑटो फोकस कर सकते हो। एनिमेशन आपको जैसा चाहिए, वैसे तो स्क्वायर आता है, लेकिन आपको अगर दिखाना है या बताना है तो भाई थोड़ा सा अलग तरह का इफेक्ट ले आओ। बॉडी ऑटो फोकस है, ट्रैक कर सकता है, ऑब्जेक्ट्स ट्रैक कर सकता है। तो वीडियोग्राफी के मामले में बहुत अमेजिंग लग रहा है फ़ोन अभी तक। उसके अलावा आप वाटरमार्क कर सकते हो, तो टाइम वाटरमार्क, मॉडल वाटरमार्क या कस्टम वाटरमार्क। कस्टम वाटर में जाओगे तो आप अपना एक नाम डाल सकते हो यहाँ पे। उसके बाद जब भी आप वो फ़ोटो लोगे तो वहाँ पे वो नाम आ जाएगा। शटर की आवाज़, टच, वॉइस या पाम, तो मान लो आपने पाम किया है और अगर आप यहाँ पे सेल्फी कैमरा अगर आप ऑन करते हो और यहाँ पे मैं पाम दिखाता हूँ तो आप देख सकते हो कि ये फ़ोटो लेने लग गया है और ये फ़ोटो ले लिया। तो ये उस जगह पे बहुत काम आता है। पोर्ट्रेट फ्रेमिंग अवेलेबल है, हिस्टोग्राम अवेलेबल है, शटर भी अलग-अलग तरह का अवेलेबल है, टच, वॉइस या पाम जैसी आपकी इच्छा हो। और लास्ट में कुछ नहीं समझ में आया तो रीसेट कर देना इनकेस अगर आपने ऑप्शन मैसअप कर। तो दोस्तों ये थे iQOO Z3 के कैमरा फीचर्स के tips and tricks जो भी आपको मैंने बताया विथ अब आप यहाँ पे वीडियो Samples और फ़ोटो Samples देख लो। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करिएगा, शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ। देखने के लिए धन्यवाद। तो चलिए अब बात करते हैं इसमें कि आपको किस तरह का ऑप्शंस मिल रहा है। तो आपको नीचे इंटरफेस, ऊपर इंटरफेस, ऑप्शंस, मोड सब कुछ मिलता है। तो आप यहाँ पे एक्सपैंड कर लीजिएगा इसको दबा के और ऊपर आप देख सकते हैं आपको फ्लैश मोड मिल रहा है। फ्लैश मोड बेसिकली तीन तरीके का है, ऑटो, टर्न ऑन और फ्लैश लाइट या fill light. Fill light basically torch की तरह काम करता है, परमानेंट टर्न ऑन भी कर सकते हो, ऑटो कर सकते हो, अपने आप हो सकता है। मेरे एक्सपीरियंस में ऑफ ज़्यादा बेटर काम करता है, बट कुछ ऐसी कंडीशंस हो जाती हैं जिसमें आप इसको ऑटो या टर्न ऑन कर लेना। उसके बाद है S D R mode. So S D R mode toggle on off करना पड़ता है और ये वहाँ काम आता है जहाँ पिक्चर की शार्पनेस को बेटर करना है, जैसे लैंडस्केप या कुछ ऐसे फोटोज ले रहे हो डे लाइट में, तब ये बहुत काम आता है। बट एक जो ड्रॉबैक है कि यहाँ पे एस डी आर मोड जो है ऑटोमेटिक ऑन नहीं होता है। यूजुअली आजकल एस डी आर ऑटो आने लग गया है, लेकिन इसमें नहीं है। तीसरा मोड है ए आई का। तो ए आई बाई डिफ़ॉल्ट ऑफ है और ये बेसिकली करता क्या है कि जब कोई भी फ़ोटोज़ लेता है तो उसको बूस्ट अप करता है, उसका कलर हो, शार्पनेस हो, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को यूज़ करके। मैं ये नहीं कहूँगा कि ये यूज़ ही मत करो, अपना अपना पर्पज़ है, बट आप ट्राई करो और अगर रिजल्ट्स आपको पसंद आते हैं तो why not. Next है मैक्रो मोड। तो मैक्रो मोड मैनुअली आपको इनेबल करना पड़ेगा और आप पास के पिक्चर्स ले सकते हो, क्लोजअप पिक्चर्स ले सकते हो। लेकिन जो एक ड्रॉबैक है इस पूरे मैक्रो मोड में वो ये है कि ऑटोमेटिक ऑन नहीं होता है। कई कैमराज में आजकल आने लग गए हैं, ऑटोमेटिक मैक्रो मोड ऑन हो जाता है, यहाँ पे नहीं है, but it works just fine. उसके बाद आपको लाइंस मिलते हैं, फिर काउंटडाउन है। आपको काउंटडाउन में 10 सेकेंड, 5 सेकेंड और 3 सेकेंड, तीन ऑप्शन मिलते हैं। उसके बाद आप काउंटडाउन बंद कर दो, फिर आपको फ्रेम मिलता है। फ्रेम अगेन तीन तरीके का है, four is to three, full, sixteen is to nine, one is to one, चार तरीके का एक्चुअली। तो सबका अलग अलग पर्पज़ है, बट आप अगर सिर्फ एक नॉर्मल फोटोग्राफी कर रहे हो तो four is to three use करो, इंस्टाग्राम यूज़ करो तो आप वन is to one use कर सकते हो। अगर आपको क्रॉपिंग का पूरा आइडिया है तो sixteen is to nine is cinematic mode, तो आप उसको भी यूज़ कर सकते हो, डिपेंडिंग आप क्या शूट कर रहे हो, कैसे शूट कर रहे हो। नेक्स्ट, अब जब कैमरा आप पहली बार लॉन्च करोगे तो ये फोटो मोड में आता है, जो इसका रियर कैमरा उसकी बात कर रहा हूँ। और यहाँ आपको नीचे तीन ऑप्शन मिलते हैं। एक तो डबल जूम है, टू एक्स जूम मिलता है, आप फर्दर जूम कर सकते हो टेन एक्स तक, बट अगेन कोई मतलब नहीं है उसका। उसके बाद 0.6 इसको बोला जाता है, but this is basically ultra wide mode कि अगर आप अल्ट्रा वाइड कैमरा से फ़ोटो लेना चाहते हो, ज़्यादा लोग हैं, बहुत सारे लोग एक साथ फ़ोटो खींच रहे हो, या लैंडस्केप इतना सुंदर है कि आप वाइड एंगल यूज़ कर सको। साथ ही साथ आपको फ़िल्टर का ऑप्शन मिलता है, तो फ़िल्टर यहाँ काफ़ी तरीके का है। मैं प्रीव्यू ऑन करता हूँ तो आपको समझ में आएगा। तो ये बेसिकली अलग-अलग कलर चेंज करता है यहाँ पे।
अलग अलग इफेक्ट्स आपको मिलते हैं, साथ ही साथ आपको लाइट इफेक्ट भी मिलता है, जो कि एक अगर सामने आदमी होगा तो ये ज़्यादा बेटर काम करेगा। ये बेसिकली आईफोन से लिया गया है और उसमें अलग अलग तरह का, और ये पोस्ट प्रोसेसिंग करता है। आप जब लेते हो तब समझ में नहीं आएगा, but this is post processing. Next अब बात करते हैं वीडियो मोड की। तो यहाँ पे आपको ई I S मिलता है। जी हाँ, ई I S भी है और अल्ट्रा ई I S भी है। यहाँ पे एक हैंड का सीन है जिस पे अगर आप टैप करोगे तो आपको स्टैंडर्ड स्टेबलाइजेशन, अल्ट्रा स्टेबल या ऑफ, तीनों मोड मिलते हैं। और जब आप वीडियो लेते हो तो ये थोड़ा सा क्लोजअप ले आता है, थोड़ा जूम टाइप स्टेबलाइजेशन है। और इसमें आपको साथ ही साथ फिल्टर और ब्यूटी मोड दोनों ही मिलता है। तो ऐसा कुछ नहीं है कि सब एक फ़ोटो मोड में ही है। अगर आप फिल्टर पे टैप करोगे तो आप देख सकते हो तीन तरह का मिल रहा है आपको। आर्ट पोर्ट्रेट में एक दो तीन यहाँ पे मिल रहा है, एंड फिल्टर्स भी अवेलेबल है, अलग अलग तरह के फिल्टर्स आप यूज़ कर सकते हो, इंटेंसिटी कम ज़्यादा भी कर सकते हो। ब्यूटी मोड भी अवेलेबल है, अगर आपको अपना चेहरा चमकाना है या नाक सीधी करनी है या इस तरह का कुछ भी ऑप्शन है, अगर आपको वो सब सेट करना है तो आप इसको यूज़ करो। ये लाइव प्रीव्यू दिखाएगा तो वेल एंड गुड। नेक्स्ट चलते हैं पोर्ट्रेट मोड में। तो पोर्ट्रेट मोड में काफ़ी कुछ है एक्चुअली। अगर आप पोर्ट्रेट मोड लेने का शौक बहुत ज़्यादा अगर आपको, तो काफ़ी अमेजिंग है। आप यहाँ पे स्टाइल सेलेक्ट कर सकते हो अलग अलग तरह का, अगर कोई कैसे बैठा है, पोज ले लेके अगर फ़ोटो खिंचवाना है तो वो आप कर सकते हो। फिल्टर्स अवेलेबल है जो हम लोगों ने पहले भी देखा था, लाइट इफेक्ट्स अवेलेबल है। इन तीनों चारों को आप कंबाइन करके फ़ोटो ले सकते हो, जो कि फैंटास्टिक रिजल्ट लेके आ सकता है। उसके बाद यहाँ बोके इफेक्ट है। बोके इफेक्ट पे एक चीज़ है कि ये लाइव प्रीव्यू नहीं दिखाता है, जो मैंने इसको नोटिस किया कई बार फ़ोटो खींच के, कि जब आप यहाँ पे मोड्स अलग अलग स्टाइल सेलेक्ट करते हो तो तुरंत नहीं दिखाता, लेकिन हाँ पोस्ट प्रोसेसिंग है तो फोटो लोगे उसके बाद ही आपको समझ में आएगा। तो ये तो बोके का कंट्रोल हो गया, बाद में भी कंट्रोल कर सकते हो जब भी आप, जैसे इस ये फ़ोटो है, इसमें अगर आपको बोके कंट्रोल करना है तो आप चाहो तो पीछे फोकस कर दो, ये ब्लर हो जाएगा, जैसा आपको इच्छा। आप यहाँ पे ला के कितना बोके लाना है वो भी कंट्रोल कर सकते हो, प्लस माइनस पॉसिबल है। ऊपर मेन्यू में अगर देखोगे तो एक एस डी आर मोड है जो कि अगेन इमेज को शार्पन कर देगा। डिफ़ॉल्ट ऑन है, ऑन ऑफ जैसा भी हो आप उसको चेंज कर लेना। बात करते हैं नाइट मोड की, तो नाइट मोड आपको अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस में मिलता है, जो कि बहुत अच्छी बात है। वन एक्स जूम, जूम वगैरह सब कुछ है और स्टाइल भी अवेलेबल है। अगर आपको नाइट में कुछ स्टाइल्स डालना है, ये एक्चुअली अच्छा लगता है अगर नाइट में थोड़ा सा करो तो ये, अगर स्पेशली पार्टीज़ या कहीं आप होटल में गए हो, बैकग्राउंड लाइटिंग बहुत अच्छी है, उस केस में ये काफ़ी अमेजिंग रिजल्ट्स लेके आएगा। इंटेंसिटी कम बेसी करके आप उसका एडजस्टमेंट देख लेना, उस हिसाब से फ़ोटो पे ज़रूर इफेक्ट पड़ता है। वीडियो मोड में आपको एक चीज़ बताना भूल गया, वो ये कि इसका जो रेजोल्यूशन है वो 4K तक जाता है। आप अगर रेजोल्यूशन पे टैप करोगे तो 4K जाता है, लेकिन अगर आपने ब्यूटी मोड ऑन कर दिया किसी भी तरीके से तो जो रेजोल्यूशन है वो सिर्फ टेन एटी पी तक रह जाएगा। यही इसका एक लिमिटेशन है, ड्रॉबैक नहीं बोलूँगा, लिमिटेशन है।
साथ ही साथ आप अगर 4K resolution पे वीडियो शूट कर रहे हो तो जो फ्रेम रेट है वो आप 60 एफ पी एस पे कर सकते हो। बेटर वीडियोस शूट होंगे इन वेरी शॉर्ट। साथ ही साथ आपको मूवीज़ वाला सेक्शन भी मिलता है। अगर आपको मूवी वाला एस्पेक्ट का अगर आपको आइडिया है, आप मूवीज़ वगैरह ले जैसा सीन शूट करना चाहते हो तो इसके साथ एक्सपेरिमेंट करो। साथ ही साथ आपको इसमें ब्यूटी, अ, फ़िल्टर वगैरह मिलेगा, ब्यूटी इफेक्ट भी मिलेगा। आप सिनेमैटिक मोड में सब कुछ यूज़ करके एक काफ़ी बढ़िया मोड यूज़ कर सकते हो। इनफैक्ट इसको शादी में, पार्टीज़ में यूज़ करना तो आपको क्लियरली समझ में आएगा कि कैसे क्या है। नेक्स्ट मोर में चलते हैं। यहाँ आपको 64 मेगापिक्सल का ऑप्शन मिल रहा है। पैनोरमा सेल्फ सफिशिएंट अपने आप को बताने के लिए, पैनोरामिक फ़ोटो, लाइव फोटो, यानी कि 10 एक सेकंड का छोटा सा वीडियो बन जाता है। स्लो मोशन ज़रूर देख लेते हैं। तो स्लो मोशन वीडियोज़ में आपको जो रेजोल्यूशन मिल रहा है वो है 720p और 1080p। आप जब 1080p select करते हो और जो एफ पी एस है वो 120 पे रखते हो तब तो ठीक है, लेकिन जैसे ही आप 240 एफ पी एस पे स्विच करोगे, यहाँ पे जो आपका वीडियो रेजोल्यूशन है वो 720p हो जाएगा। इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट टाइम लैप्स है, प्रो मोड अवेलेबल है। तो प्रो मोड में आपको वाइड एंगल लेंस में भी प्रो मोड मिलता है, नॉर्मल में भी मिलता है। ये सब आप सब कुछ चेंज कर सकते हो, रीसेट कर सकते हो। इन्फॉर्मेशन यहाँ अवेलेबल है कि क्या मोड क्या चीज़ के लिए है, उससे आपको एक आइडिया लग जाएगा। साथ ही साथ ऊपर जो है आपको यहाँ पे रॉ का सपोर्ट मिलता है। तो अगर आप एडिट करना चाहते हो एकदम ओरिजिनल वाली you know image जिसमें कोई भी तरह का चेंजेस नहीं हुआ हो और एप्लीकेशंस लाइक अडोब वगैरह यूज़ करते हो आप, काफ़ी आपको इसमें फ़ायदा होगा। उसके बाद डॉक्यूमेंट मोड है, ए आर स्टिकर है, ये सब सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है कि भाई स्टिकर्स वगैरह किसको शौक नहीं है आजकल। डॉक्यूमेंट स्कैनर भी है इनबिल्ट, तो आपको और कुछ ज़रूरत नहीं है यूज़ करने की। अब चलते हैं फ्रंट कैमरा की तरफ। तो जब फ्रंट कैमरा आप लॉन्च करोगे तो ये आपको सीधा पोर्ट्रेट मोड में ले आएगा, H D R on portrait mode में। और जो light amount of light capture करता है, आपने देखा ही था वीडियो जब शुरू में दिखाया था मैंने आपको, काफ़ी लाइट कैप्चर करता है, तो वहाँ कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ आप बोके कंट्रोल कर सकते हो, साथ ही साथ आपको ब्यूटी मोड का ऑप्शन मिल रहा है, सब कुछ एक एक पार्ट यहाँ पे भाई, मतलब अपने आप को दुबला पतला ट्रिम श्रिम एकदम दिखाने का अगर आपको शौक है तो ये बेस्ट मोड है। थोड़ा एक्सपेरिमेंट करना पड़ेगा। मेकअप लगा सकते हो, मेकअप कहीं जाने की ज़रूरत नहीं। ब्यूटी मोड अवेलेबल एकदम फुल ऑन वाला, अलग अलग तरह का पोज है, सबको कंबाइन करो, बिल्कुल स्टाइलिश फोटो आएगी। सामने वाला जब पहली बार मिलोगे तो शायद ना पहचान पाए। खैर तो ये अवेलेबल है। फिर आपको और क्या ऑप्शन मिल रहा है देख लेते हैं। एच डी आर मिल रहा है, और तो कुछ नहीं, स्टैंडर्ड है। नाइट मोड आपको फ्रंट में मिलता है और साथ ही साथ आपको ब्यूटी इफेक्ट्स भी मिलते हैं, आप उसको यूज़ कर सकते हो। फ्रंट कैमरा के वीडियो मोड की बात करें तो आपको यहाँ पे ब्यूटी फिल्टर्स सब कुछ मिल रहा है। और एक चीज़ मैं आपको बताता हूँ जो एक्सीडेंटली डिस्कवर किया था, वो ये कि जब आप यहाँ पे रहोगे और आपने फिल्म मोड या मूवीज़ वाला मोड सेलेक्ट किया और आप अगर फ्रंट में स्विच करते हो तो आप इसको सिनेमैटिक व्यू में देख सकते हो। ये ऑप्शन यहाँ भी अवेलेबल है।
और इसमें आप रेजोल्यूशन चेक कर सकते हो, आपको 1080p तक का वीडियो शूट करने का आपको ऑप्शन मिल रहा है। बाकी और कहीं भी आपको फ्रंट कैमरा को यूज़ करने का कोई भी ऑप्शन नहीं है। वीडियो है, फ़ोटो है, पोर्ट्रेट मोड है, नाइट मोड है। अब फाइनली हम लोग चलते हैं सेटिंग्स की तरफ। तो सेटिंग्स में जाते हैं तो यहाँ आप लोकेशन देख सकते हो, इनेबल कर सकते हो, मिरर सेल्फी इनेबल कर सकते हो, मोशन ऑटो फोकस। तो यहाँ आई ट्रैकिंग होती है, ये बहुत अच्छी चीज़ है कि अगर आप किसी का क्लोजअप फ़ोटो ले रहे हो और नहीं चाहते कि फोकस उसकी तरफ से कहीं जाए तो आप ऑटो फोकस कर सकते हो। एनिमेशन आपको जैसा चाहिए वैसे तो स्क्वायर आता है, लेकिन आपको अगर दिखाना है या बताना है तो भाई थोड़ा सा अलग तरह का इफेक्ट ले आओ। बॉडी ऑटो फोकस है, ट्रैक कर सकता है, ऑब्जेक्ट्स ट्रैक कर सकता है। तो वीडियोग्राफी के मामले में बहुत अमेजिंग लग रहा है फ़ोन अभी तक। उसके अलावा आप वाटरमार्क कर सकते हो, तो टाइम वाटरमार्क, मॉडल वाटरमार्क या कस्टम वाटरमार्क। कस्टम वाटर में जाओगे तो आप अपना एक नाम डाल सकते हो यहाँ पे। उसके बाद जब भी आप वो फ़ोटो लोगे तो वहाँ पे वो नाम आ जाएगा। शटर की आवाज़, टच, वॉइस या पाम, तो मान लो आपने पाम किया है और अगर आप यहाँ पे सेल्फी कैमरा अगर आप ऑन करते हो और यहाँ पे मैं पाम दिखाता हूँ तो आप देख सकते हो कि ये फ़ोटो लेने लग गया और ये फ़ोटो ले लिया। तो ये उस जगह पे बहुत काम आता है। पोर्ट्रेट फ्रेमिंग अवेलेबल है, हिस्टोग्राम अवेलेबल है, शटर भी अलग-अलग तरह का अवेलेबल है, टच, वॉइस या पाम जैसी आपकी इच्छा हो। और लास्ट में कुछ नहीं समझ में आया तो रीसेट कर देना इनकेस अगर आपने ऑप्शन में। तो दोस्तों ये थे iQoo Z3 के कैमरा फीचर्स के tips and tricks जो भी आपको मैंने बताया विथ। अब आप यहाँ पे वीडियो Samples और फोटो Samples देख लो। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करिएगा, शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ। देखने के लिए धन्यवाद।